Hello dear learners, welcome back my another video. आज हम 25 क्वेश्चन इंग्लिश के जो 2023 में पूछे गए थे all India Sainik school entrance exam में फॉर क्लास 6 के लिए, तो वो आज हम सॉल्व करेंगे। तो those students who are new on my YouTube channel knowledge tank, they must subscribe my YouTube channel and press the bell icon, जिससे कि उन्हें हमारी अपकमिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो इस चलिए हम शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं कि यहाँ हम 2023 यानी इस साल जो क्वेश्चन पूछा गया है फॉर क्लास 6 के लिए लैंग्वेज के 25, अ, क्वेश्चंस आते हैं और हमारे चैनल के आप प्लेलिस्ट पर जाइए, उसमें आपको इंग्लिश के प्रीवियस ईयर्स के यानी लास्ट 5 ईयर्स के आपको क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे गए हैं वो आपको मिल जाएंगे। तो हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अ, सिलेक्ट, सिलेक्ट the incorrect option. जो ऑप्शन गलत है उसको हमें सिलेक्ट करना है। तो जो माउस है ये इसका जो प्लूरल है माइस होगा, तो ये ऑप्शन सही है। चाइल्ड है, ये चाइल्ड का चिल्ड्रन होगा, ये भी ऑप्शन सही है। शीप का शीप नहीं होता है, केवल शीप होता है, तो ये जो ऑप्शन 3 है वो will be the right answer और यही इनकरेक्ट है, ये भी सही है। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 पर देखते हैं। आइडेंटिफाई करना है द क्वेश्चन टैग। एक क्वेश्चन टैग, आ, आता ही है जैसा कि हमने प्रीवियस एग्जाम में देखा। तो इसमें ये बताना है कि इन फॉलोइंग सेंटेंस में क्वेश्चन टैग कौन सा है। तो शी सिंग्स वेरी वेल, वो अच्छा गीत अच्छा गाती है, डजेंट she, क्या वो नहीं गाती। तो इसमें ये सिंग प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो इसमें जो क्वेश्चन टैग के लिए होगा तो जो हेल्पिंग वर्ब निकलेगी वो डज निकलेगी, और डज के साथ ये चूँकि, अ, अफर्मेटिव है तो ये नेगेटिव होगा, तो डज के बाद नॉट भी लगेगी तो डजेंट होगा, और लास्ट में ये आएगा शी। तो इस तरीके का जो ऑप्शन 2 है इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 पर देखते हैं। चूज द ऑप्शन, ऑप्शन यानी विकल्प को चूज मतलब चुनिए। क्या चुनिए कि डज not जो नहीं आता हो, कम अंडर जेंडर जो कि लिंग ना हो, जो कि जेंडर ना हो। तो मैस्कुलिन है ये भी पुल्लिंग होता है, जेंडर होता है। फेमिनिन ये स्त्रीलिंग होता है, ये भी जेंडर होता है। सिंगुलर एक वचन होता है, और बाकी न्यूटर जो है ना मैस्कुलिन होता है ना फेमिनिन होता है। तो ऑप्शन 3 जो है इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे। Identify, uh, the type of sentence come Come and do your duty, ये कह रहे हैं कि इसमें किस टाइप का सेंटेंस है। तो सबसे पहले आप देखिए ये वर्ब फर्स्ट से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, पहली बात। दूसरा, इसके लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी नहीं है और एक्सक्लेमेशन मार्क भी नहीं है। तो अगर क्वेश्चन मार्क नहीं है तो ये इंटेरोगेटिव भी नहीं है, और अगर एक्सक्लेमेशन मार्क नहीं है तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस भी नहीं है। और इम्पर असर्टिव सेंटेंस होता है जिसमें सब्जेक्ट हो और कोई इन्फॉर्मेशन या फैक्ट के बारे में बताया जा रहा हो। तो स्टार्ट हुआ है we one से, जो कि इम्पेरेटिव सेंटेंस है। ऑप्शन थ्री इसका सही उत्तर होगा। इम्पेरेटिव सेंटेंस वो होते हैं जिसमें किसी को ऑर्डर, ऑर्डर दिया जाता है और एडवाइस दी जाती है, ठीक। तो इस तरह के सेंटेंस होते हैं, वो कौन से होते हैं, इम्पेरेटिव सेंटेंस होते हैं। आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। Laughter is the best medicine, यानी जो हंसी है वो सबसे अच्छी मेडिसिन दवा है। तो ये कह रहे हैं कि identify the kind of noun for laughter. तो ये लाफ्टर जो है नाउन है, लेकिन इसका टाइप कौन सा है? तो ये प्रॉपर नाउन नहीं है, कॉमन नाउन भी नहीं है, कलेक्टिव नाउन भी नहीं है, ये है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो students, abstract noun is the word, वो शब्द होते हैं जो used as the name of the quality, name of the action और state when that quality, action और state is considered as an object, ये ऑब्जेक्ट यानी किसी इसमें एक्शन हो, चाहे क्वालिटी हो, चाहे स्टेट हो, उसमें हम किसी उसको वस्तु मान लेते हैं, जबकि वो वस्तु नहीं होती। जैसे ये हंसी है तो ये कह रहे हैं कि ये कोई गोली है या कोई वस्तु है जो मेडिसिन है, तो ये वो नहीं है, तो इसलिए ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। दूसरी पहचान ये हो सकती है बता, बताने के लिए कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन वो नाउन होते हैं जिनको हम ना टच कर सकते हैं ना हम देख सकते हैं, यानी जो हमारी ऑर्गन्स होती हैं, सेंसर, सेंसरी ऑर्गन्स, उनका, उनके द्वारा हम उनको प्रयोग, मतलब फील कर सकते हैं, ठीक है, फिजिकली नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है six, choose the correct sentence where enough has been used as an adverb. यानी एनफ जो शब्द है वो एज एन एडवर्ब के रूप में है, तो इसमें जो करेक्ट सेंटेंस कौन सा होगा? तो इसमें जो करेक्ट सेंटेंस होगा वो फोर होगा, क्योंकि इसमें एनफ जो है ब्यूटीफुल को क्वालिफाई कर रहा है और एडवर्ब वो होते हैं जो खुद एडवर्ब को ही मॉडिफाई करते हैं, एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। तो शी इज़ एनफ ब्यूटीफुल, वो मुझे लुभाने के लिए काफ़ी सुंदर है। ये इसकी टेम्प्ट का मतलब होता है लुभाना, यानी मुझे लुभाने के लिए वो काफ़ी सुंदर है। तो ये इसमें फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। From the following select the most appropriate option to fill in the blank. तो इसमें ये देखना है, ये कलेक्टिव नाउन पूछा है जो शिप्स के लिए क्या होता है। तो शिप्स के लिए जो कलेक्टिव नाउन होता है वो होता है फ्लीट, जिसको हम कहते हैं बेड़ा। क्या कहते हैं? बेड़ा। नेक्स्ट देखते हैं question number eight, select the sentence with correct order of words, यानी इसमें सेंटेंस कौन सा है जो करेक्ट ऑर्डर्स में है। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है वो ऑप्शन टू इसका सही आंसर होगा, क्योंकि इसमें जो सेंटेंस है वो, इसमें जो वर्ड्स हैं वो बिल्कुल करेक्ट ऑर्डर में है। बाकी के जो सेंटेंस आप देखिए उसमें करेक्ट ऑर्डर में नहीं है, तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन, सेलेक्ट करना है द करेक्ट ऑप्शन लेना है और फिल करना है ब्लैंक को। तो डोंट डिस्टर्ब मी, मुझे परेशान मत करो, डिस्टर्ब मत करो। आई डैश माई वर्क, क्योंकि मैं कर रहा हूँ। तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का टेंस है कि मुझे डिस्टर्ब मत करो कि मैं काम कर रहा हूँ। तो I am doing my work is the right answer होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। आइडेंटिफाई द एडवर्ब, ये सेंटेंस आपको पढ़ना है और सेंटेंस में आपको ये बताना है कि एडवर्ब कौन सा है। शी रीड, उसने पढ़ा, वह पढ़ती है, द आंसर यानी वो आंसर को पढ़ती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट, सिंपल प्रेजेंट, और कितने बार पढ़ती है वो ट्वाइस। तो कह रहे हैं कि इस सेंटेंस में एडवर्ब कौन सा है। तो इसमें रीड वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है, तो उसमें जो ट्वाइस है वो जो है एडवर्ब है, दो बार, यानी फ्रीक्वेंसी है, कितने बार, दो बार। चूज द ऑप्शन, हमें ऑप्शन चुनना है दैट इज कि ब्रेव का जो है अपोजिट क्या है। ब्रेव माने होता है बहादुर, तो इसका हो जाएगा कायर, तो कायर की अंग्रेजी होती है कुवाड़, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, choose the word nearest in meaning, यानी सिनोनिम्स बताना है अंडरलाइन वर्ड का, और अंडरलाइन वर्ड है requested. She requested him to drop her home, तो रिक्वेस्टेड ऑर्डर नहीं होता, इंस्ट्रक्टेड निर्देश नहीं होता, फोर्स भी नहीं होता। रिक्वेस्ट तो एक आस्क मान लो कहते हैं, पोलाइटली कहते हैं, तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, चूज द करेक्ट वर्ब, इसमें कौन सी वर्ब आएगी। The baby was dash in the room, baby जो है कमरे में सोता है, ये होगा नहीं, और बिल भी, ये विल और वाज साथ साथ नहीं आएंगे, ये भी गलत है। बिल भी स्लीपिंग, ये भी नहीं होगा, पहले से जब वर्ब लगी है तो यहाँ पर हेल्प मेन वर्ब आएगी, तो इसका स्लीपिंग इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू, बच्चा जो है कमरे में सो रहा है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। Choose the correct option to complete the idiom given below. यहाँ पर ईडियम है, आइडोम है, तो यहाँ से देखिए to hit the nail on the head, यहाँ आएगा हेड, तब एक ईडियम बनता है और उसका मतलब होता है सच्चाई बता देना, सच्चाई बता देना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, चूज द करेक्ट स्पेलिंग बताना है। पिछले फाइव इयर्स के क्वेश्चंस देखकर हमको ऐसा पता चला कि एक क्वेश्चंस करेक्ट स्पेलिंग का भी आता है, तो इसमें सिंसियरिटी की जो स्पेलिंग है वो वन, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट है, बाकी सारी जो सिंसियरिटी की स्पेलिंग है वो गलत है। Question number sixteen, choose the correct pronoun क्या आएगा। खाली जगह खड़ा हुआ है एट द गेट, गेट पर कौन खड़ा हुआ है, एज ए सब्जेक्ट जो है हु का कार्य करता है, तो यहाँ पर जो है हु आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, fill in the blanks, which नहीं आएगा, हुम नहीं आएगा भी और हुज भी नहीं आएगा, ठीक है। ये ये सिलेक्शन के लिए होता है कौन सा कौन सी, और ये किसकी पजेसिव केस में होता है, जो ऑब्जेक्टिव केस में होता है ये नहीं आएगा, ये होता है सब्जेक्ट केस में। Fill in the blank with the appropriate article, they are going to dash metro station, वे मेट्रो स्टेशन जा रहे हैं, तो इसमें कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा, ना ए ना एन ना दी। आगे बढ़ते हैं, identify the adjective from the given option. इसमें ऑप्शन देखिए और बताइए कि एडजेक्टिव कौन सा है। ये वर्ब है तो ये नहीं है, ये प्रीपोजिशन है ये भी नहीं है, ऑनेस्ट जो है एडजेक्टिव है जो कि ईमानदार होता है, ये जो है प्रोनाउन है, तो आंसर इसका थ्री ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। नाइनटीन देखते हैं, चूज द करेक्ट प्रीपोजिशन बताना, एक प्रीपोजिशन भी आती है और कंप्लीट करना है सेंटेंस को। द रेस्टोरेंट इज है, अब द स्कूल रेस्टोरेंट स्कूल के ऊपर है या अलोंग या बिटवीन, तो इसमें आएगा रेस्टोरेंट जो की पोजीशन है वो स्कूल के पीछे है, तो बिहाइंड जो है इसका राइट आंसर होगा। ट्वेंटी देखते हैं, complete the following sentence by choosing the correct option. They left blank shoes on the floor, उन्होंने फ्लोर पर फर्श पर अपने, तो अपने दे के साथ अपने की अंग्रेजी देयर होगी। उसके बाद आगे देखते हैं कि there was no space on the shoe rack, shoe rack में कोई स्पेस स्थान नहीं था, तो ये होगा दियर, और देयर यानी ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। मूव करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर होगा हमारा ट्वेंटी वन, जो कि ट्वेंटी वन से ट्वेंटी फाइव हम करेंगे, एक अनसीन पढ़ेंगे। चलिए हम शुरू करते हैं बिना।
देखिए रीड द फॉलोइंग पैसेज करना है, केयरफुली इसको पढ़ना है और आंसर देने हैं क्वेश्चंस के जो कि नीचे पूछे जाएंगे। गिवन बिलो का मतलब है नीचे। तो if you want to send a letter, यदि आप लेटर भेजना चाहते हैं बाई पोस्ट टुडे, आज अगर हम बाई पोस्ट एक लेटर भेजना चाहते हैं तो यू हैव टू पेस्ट, तो आपको क्या पेस्ट करना पड़ेगा, यानी डाकघर से एक स्टाम्प लेना पड़ेगा। इस तरह का स्टाम्प होगा, डिफरेंट टाइप के आते हैं, तो एक स्टाम्प जो है पेस्ट करना पड़ेगा। तो अब बाई पोस्ट अगर आप भेजेंगे आज के टाइम में तो किस पर आप स्टाम्प को चस्पा करेंगे, चिपकाएंगे? एनवलप। एनवलप का मतलब होता है लिफाफा। ये लिफाफा जिसको शादियों में हम कुछ पैसे रखते हैं उसमें वो लिफाफा होता है। तो बट लॉन्ग एगो, लेकिन बहुत समय पहले, देयर वर नो स्टाम्प्स, बहुत समय पहले क्या था, स्टाम्प्स नहीं थे। तो पीपल हु वांट, चाहते थे टू सेंड आ लेटर, जब वो लेटर को भेजना चाहते थे तो वुड फोल्ड इट, तो उसको फोल्ड करते थे, and stick it with wax, और वैक्स माने गम, गम जो है उसको स्टिक करते चिपकाते थे। Then the post office would send the letter, और उस पोस्ट ऑफिस क्या करता था, उस पत्र को भेज देता था। सेंड माने भेजना होता है। And the person who got it, और जो पर्सन इसको गॉट मतलब जिस पर्सन को ये मिलता था, तो it would have to pay, उसको चुकाना पड़ता था फॉर रिसीविंग द लेटर। जो लेटर को पाता था, रिसीव माना जिसको ये लेटर मिलता था, तो वो उसके लिए क्या करता था, पे करता था। तो the first stamp was printed in England. Note कर लेना कि इंग्लैंड में सबसे पहला जो टिकट है स्टाम्प वो प्रिंटेड किया गया था। It was black and had a picture of Queen Victoria on it. और जो सबसे पहले इंग्लैंड में टिकट यानी स्टाम्प जो आ, प्रिंट किया गया था वो ब्लैक था यानी काला था, और आप पिक्चर बनी हुई थी उस पर रानी विक्टोरिया की। If it cost one penny, और उसकी जो कीमत थी वो थी पेनी थी। वहाँ की जो पेनी क्या है ब्रैकेट में लिखा है, ये ब्रिटिश पैसे हैं। और दैट इज़ वाई, यही कारण है कि इट वाज कॉल्ड, इसको कहा गया है पेनी ब्लैक, तो इसका नाम भी हो गया penny black. The hobby, the hobby का मतलब है एक रुचि, ऑफ कलेक्टिंग, इकट्ठे करने की, स्टाम्प की कुछ की हॉबी होती है जो कि टिकट को कलेक्ट करते हैं। अब तो ये चलन कम है, लेकिन किसी समय ये बहुत ज़्यादा था। तो वो वो स्टूडेंट या वो व्यक्ति जो कि स्टाम्प को कलेक्ट करने की जिसकी हॉबी होती है वो इज नोन जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है, फिलेटली। ये नोट कर लें। स्टाम्प्स जो होते हैं वो have been brought out in many shapes, यानी मैंने आपको बताया था कि जो डिफरेंट शेप के जो है स्टाम्प्स होते हैं और साइज भी उनके आकार भी अलग अलग होते हैं, ये मैंने अभी बताया था। और सम स्टाम्प, जो कुछ स्टाम्प होते हैं, आर वेरी वैल्यूएबल, मतलब कीमती होते हैं, उनकी कीमत होती है, and can sell for a lot of money, और उनको जब हम बेचते हैं तो हमको क्या मिलता है, एक बहुत सारा पैसा मिलता है, राइट।
अब क्या करते हैं, अब हम इनके क्वेश्चंस के आंसर देंगे। फर्स्ट 21 क्वेश्चन देखते हैं, choose the correct option to fill in the blank. The first stamp, the first stamp was printed in, यहाँ पहला जो स्टाम्प था वो कहाँ प्रिंट किया गया था, अभी हमने पढ़ा इंग्लैंड में, तो ऑप्शन टू इसका सही है। 22 देखते हैं, चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, कौन सा स्टेटमेंट सही है। The first stamp had a picture of lion, ये गलत है। सेकंड देखते हैं, the first stamp had a picture of Queen Victoria, ये आंसर ही इसका सही है। और जो पिक्चर ऑफ क्वीन एलिजाबेथ की पिक्चर थी ये गलत है, बकरी की थी ये भी गलत है, तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा। 23 देखते हैं, choose the correct option, choose the correct option देखते हैं। द हॉबी, वो रुचि ऑफ कलेक्टिंग, इकट्ठा करने की, स्टाम्प्स माने टिकट को, उनको क्या कहते हैं, फ्लैटली कहते हैं, मैंने बताया था कि नोट कर लेना। कुकिंग नहीं कहते, गार्डनिंग नहीं कहते, फैशन डिजाइनिंग कहते हैं। ऑप्शन फोर इसका राइट है। 24 देखते हैं, it was black and had a picture of Queen Victoria, identify the part of speech for black from the given sentence. यानी कह रहे हैं कि इस सेंटेंस में जो ब्लैक आया है, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो होते हैं हमारे आठ, उसमें से ये कौन सा स्पीच है, तो नाउन नहीं है। ब्लैक मतलब होता है काला, यानी अगर कोई कलर है या कोई साइज है तो वो एडजेक्टिव होता है, तो इसका ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि ब्लैक जो है एडजेक्टिव है। लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं 25, choose the opposite of the send, यानी सेंड जो है, सेंड का मतलब होता है भेजना, और इसका अपोजिट क्या होगा, तो रिसीव माने होता है प्राप्त करना, तो ये ऑप्शन वन इसका सही उत्तर होगा। तो स्टूडेंट ये थे 2023 में all India Sainik school entrance exam for class 6 के लिए थे। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।